Hey guys, Trade Talks episode number five में आपका स्वागत है। इस पर्टिकुलर एपिसोड में हम बात करेंगे demat and trading account opening के बारे में, क्या प्रोसीड्योर रहेगा, क्या डॉक्यूमेंट्स है और कैसे आप broker के एप्लीकेशन में लॉगिन करके ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। ये पहला टॉपिक है और इसके रिगार्डिंग दो क्वेश्चंस मुझे आते हैं। एक है कि मेरा जो अकाउंट है, account opening के टाइम मैंने एक बैंक अकाउंट ऐड किया था, वो मैंडेटरी है, एक बैंक अकाउंट लिंक करवाना होता है, trading account and bank account, right. अभी मैं चाहता हूँ और बैंक के अकाउंट में ऐड करूँ, मेरा ही है लेकिन मैं चाहता हूँ दूसरा बैंक का अकाउंट ऐड करूँ, क्या ये पॉसिबल है? और थर्ड जो क्वेश्चन है ये है कि मेरे पास ऑलरेडी एक ट्रेडिंग अकाउंट है zerodha में, UPSTOX में, किसी भी broker में आप मान लीजिए एक trading account and demat account है, क्या मैं दूसरे ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकता हूँ? इनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो आइए विदाउट वेस्टिंग टाइम सबसे पहला जो टॉपिक है वो है कि अकाउंट ओपन कैसे करें। अकाउंट ओपन करने के लिए दो मेथड है, एक है ऑफलाइन, एक है ऑनलाइन। ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहला रिक्वायरमेंट ये है कि आपकी आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक्ड होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए, ताकि आप ई साइन प्रोसेस को ऑनलाइन कंप्लीट कर सके। अगर आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर है तो आप इजीली अकाउंट ओपन कर सकते हो घर बैठे 10 मिनट के अंदर, और नेक्स्ट 48 वर्किंग आवर्स के अंदर ही आप अपना ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टिंग की जर्नी की शुरुआत कर सकते हो। लेकिन मान लीजिए आपके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक्ड नहीं है, ये आप पता कर सकते हो। आधार की वेबसाइट पे जाइए, ये जो वेबसाइट है यहाँ पे आके आप आधार नंबर डालिए एंड then OTP request जैसे ही सेंड करेंगे तो अगर ओटीपी आ जाते हैं that's mean आपका आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक्ड, अदरवाइज नहीं है, ये आप यहाँ पे पता कर सकते हो। अगर नहीं है तो आपकी नज़दीकी आधार सेंटर पर जाके अपडेट भी करा सकते हो। जो दूसरा प्रोसेस है ऑफलाइन, वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, आपको प्रिंट आउट करना पड़ेगा, प्रिंट आउट के बाद आपको फिलअप करना है, then उनके ऑफिशियल एड्रेस पे आपको भेजना होता है। अगर कुछ गलती हो जाते हैं तो फिर आपको प्रोसेस दोबारा करना होगा। ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, इसलिए मैं सजेस्ट करना चाहूँगा आधार में आप अपना मोबाइल नंबर लिंक करा के इस प्रोसेस को कर सकते हो। तो ये तो हो गया ऑनलाइन प्रोसेस या ऑफलाइन प्रोसेस के डिफरेंस। अब आते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। जैसे आपने इंश्योर कर लिया कि आपके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक्ड है, उसके बाद आपको क्या करना है। जैसे हमारे किसी भी वीडियो, जो वीडियो है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जैसे कि देख सकते हैं zerodha, UPSTOX सारे broker के लिंक है। मान लीजिए मैं उदाहरण के लिए यहाँ पे zerodha को चूज करता हूँ। zerodha में जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्या होगा, zerodha का account opening ऑफिशियल पेज पे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालिए, जो मोबाइल नंबर आप कभी भी zerodha में account opening के लिए रजिस्टर ना किए हो, तो यहाँ पे एक फ्रेश मोबाइल नंबर आपको डालना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपके आधार कार्ड पर जो मोबाइल नंबर लिंक्ड है वही मोबाइल नंबर डालना है, ऐसा नहीं है। आधार के थ्रू आप वेरीफाई होंगे, बट ये जो मोबाइल नंबर आप डालेंगे ये सिंपल आपका ट्रेडिंग अकाउंट का कॉन्टैक्ट डिटेल्स, आपको broker मेल भेजेगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको शेयर करेगा थ्रू this contact, right. तो यहाँ पे fresh email ID, mobile number कुछ भी आप डाल सकते हो जो आप पहले zerodha की रजिस्टर में ये मोबाइल नंबर नहीं है, ओके। तो मोबाइल नंबर डाल के जैसे आगे बढ़ेंगे तो ओटीपी आएगा, ईमेल आईडी डालने के लिए कहेगा, ईमेल आईडी में वेरिफिकेशन के लिए ओटीपी जाएगा। तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स वेरीफाई हो जाने के बाद आपका कुछ डिटेल्स यहाँ पे फिल आउट करना होगा। मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रोसेस अभी दिखा नहीं रहा हूँ क्योंकि zerodha गाइडलाइंस के अनुसार मैं नहीं बना सकता।
लेकिन कुछ भी क्वेरीज है, कहीं पर भी आप अटक रहे हो, सिंपल आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भेज सकते हो और definitely I will help you there. Okay, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप करते क्या हो, ये सारा डिटेल्स डालने के बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। उस डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। आपके पास आधार कार्ड तो है ही, आधार कार्ड और पैन कार्ड का फोटोकॉपी मोबाइल से ले लीजिए, फोल्डर में रखिए। एक व्हाइट पेपर में साइन कर लीजिए, साइन का भी फोटोकॉपी लेके आप अपना फोल्डर में रखिए, उनको अपलोड करने होंगे। यहाँ पे एक एक करके जैसे कि आप देख रहे हो, यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। एंड अपलोड के बाद आती है नेक्स्ट प्रोसेस ई साइन, जो मैंने पहले ही मेंशन किया था। ई साइन जो प्रोसेस है, आपका आधार नंबर डालना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर डाला एंड then जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे, अपने आधार डिटेल्स डाला, उसमें एक मोबाइल नंबर लिंक्ड होंगे, रजिस्टर्ड होंगे मोबाइल, उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे सबमिट करते ही अपना प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, ई साइन डन हो जाएगा। एंड अब आपको करना है 24 आवर्स के इंतजार। इसके अंदर ही आपको zerodha टीम से कंफर्मेशन मेल मिल जाएगा और आपको user ID and client ID मिल जाएंगे। Account opening form fill up में आपका कुछ गड़बड़ की है तो आपको वो भी मेल आ जाएगा। उसके बाद फिर से इसी पेज पर लॉगिन होकर आप अपना उनको सुधार सकते हो, या फिर कुछ भी क्वेरीज आ रहे हैं आप मुझे भी कांटेक्ट कर सकते हो इस व्हाट्सएप नंबर पे, राइट। ये तो हो गया टोटल account opening प्रोसीड्योर जो मैंने आपको बताया। अब आते हैं आफ्टर account opening. इस तरह की welcome mail आपको मिल जाएगा, क्लाइंट आईडी मेंशन होंगे। उसके बाद आप लॉगिन करने जाएंगे, zerodha का जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, Play Store में मिल जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं काइट, इनको इंस्टॉल करने के बाद ओपन करिए एंड then आप करना है लॉगिन। तो लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद जो क्लाइंट आईडी आपको मिला है क्लाइंट आईडी देंगे एंड then आप पासवर्ड चेंज कर लीजिए। फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक करके आप एक बार नया पासवर्ड बना लीजिए। देन फर्दर सिक्योरिटीज के लिए ये स्टेप कर लीजिए और उसके बाद जैसे ही लॉगिन करेंगे उसके बाद आप शेयर खरीद सकते हो। In the next part Trading Talks episode 6 में हम इसके बारे में बात करेंगे कि शेयर कैसे खरीदा जाए, राइट, और बेचा जाए, उनके बारे में। तो अभी तक हमने देखा account opening का प्रोसेस, क्योंकि without opening demat and trading account you can not trade और इन्वेस्ट, राइट। तो ये अकाउंट होना ही चाहिए, इसको पहले आपको ओपन करना ही होगा, राइट। सो अब आते हैं demat and trading account related जो क्वेरीज था, आ, ये था कि मेरे पास ऑलरेडी एक डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट है, क्या मैं दूसरा broker के पास जाके ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकता हूँ? यस, आप कर सकते हो। जैसे कि आपके पास एसबीआई का बैंक है, आप पीएनबी में भी जाके अकाउंट ओपन करते हो, आईसीआईसीआई एचडीएफसी में भी जाके आप अकाउंट ओपन कर सकते हो, saving and current account. Same तरीके से यहाँ पर भी सिक्योरिटीज मार्केट में भी अगर मान लीजिए zerodha में आपका अकाउंट है तो आप Angel One में भी अकाउंट ओपन कर सकते हो, UPSTOX में भी अकाउंट ओपन कर सकते हो। कुछ कुछ ट्रेडर ऐसे होते हैं किसी एक broker के ट्रेडिंग अकाउंट को इस्तेमाल करते हैं इन्वेस्टिंग के लिए और किसी broker के ट्रेडिंग अकाउंट को इस्तेमाल करते हैं ट्रेडिंग पर्पस के लिए। तो इस तरह आप एक से अधिक अकाउंट ओपन कर सकते हो। लेकिन मैं कहूँगा, मैं सजेस्ट करना चाहूँगा अगर ज़रूरत पड़े तो भी अकाउंट ओपन करें, अदरवाइज ज़्यादा अकाउंट ओपन करना आपको मेंटेनेंस देना होता है। तो अभी तो बहुत सारे broker है जो मेंटेनेंस भी फ्री कर रहे हैं, लेकिन आपको कुछ चार्जेस 200 300 ईयरली बेसिस आपको लग सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग के टाइम वो चार्जेस भी आपको देखना चाहिए, वो भी हम डिस्कस करेंगे। ब्रोकरेज एंड सारे जो चार्जेस है, जब हम आगे बढ़ेंगे इस सीरीज में सारी चीज़ें हम एक्सप्लेन करेंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि स्टॉक मार्केट रिगार्डिंग कुछ भी सवाल हो इस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाए slowly steadily, right. Next and final जो सवाल था ये था कि मैंने ट्रेडिंग अकाउंट ओपनिंग के टाइम एक बैंक अकाउंट ऐड किए थे। ये मैंडेटरी है, एक बैंक अकाउंट आपको ऐड करना ही होगा क्योंकि ट्रांजेक्शन होंगे, आप पैसा ऐड करेंगे एंड विथड्रॉ करेंगे। तो एक बैंक अकाउंट मैंने ऐड किया था, क्या मैं मेरा दूसरा कोई बैंक अकाउंट ऐड कर सकता हूँ? ये ऐसे पॉसिबल है, मैं स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे कि ये zerodha का अकाउंट है, राइट। Zerodha में मैं यहाँ पे कंसोल पे जाऊँगा और मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे अकाउंट सेक्शन एंड देन यहाँ पे बैंक। तो देखिए यहाँ पे ऑलरेडी दो अकाउंट ऐड करके रखा हूँ। तो फंड्स में जब ऐड करूंगा bank accounts to trading account, तो मैं किसी भी बैंक अकाउंट को चूज करके फंड्स ऐड कर सकता हूँ, राइट। लेकिन जब मैं विथड्रॉ करूंगा trading account to bank account, तो मेरा फंड्स विथड्रॉ होंगे प्राइमरी में। ये देखिए प्राइमरी बैंक अकाउंट ऐसा ही सही है। लेकिन ये जो स्टेट बैंक का अकाउंट है, अगर मैं चाहता हूं कि सेट एज प्राइमरी, यहाँ पे मैं क्लिक करूँ तो प्रोसीड टू साइन, कोई आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर है उसमें ओटीपी जाएगा, उनके थ्रू ये प्रोसेस मुझे करना होगा, तो ये मैं कर सकता हूँ इजीली, राइट। तो और अगर मुझे बैंक अकाउंट ऐड करना है, दो बैंक अकाउंट है, चाहे तो मैं यहाँ पे मैक्सिमम फाइव बैंक अकाउंट ऐड कर सकता हूँ, फाइव बैंक अकाउंट ऐड कर सकता हूँ। तो ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करके मैं और भी बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ, राइट। तो इस वीडियो में हमने demat and trading account opening के बारे में जाना एंड दो इंपॉर्टेंट सवाल जो था उनके बारे में मैंने क्लैरिफिकेशन दी। कुछ भी क्वेरीज है feel free to ask on comment section. In the next episode हम बात करेंगे शेयर परचेस एंड सेलिंग के बारे में, एंड उसके बाद हम ब्रोकरेज एंड ऑल जो ट्रांजैक्शन चार्जेस है जो लगते हैं शेयर परचेस एंड सेल में, उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो अगर यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें एंड बेल आइकन को भी दबा दीजिए इंस्टेंट नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं इन द नेक्स्ट सेशन।